चंद मिनटों की हुई बारिश ने थाना ताजगंज की पोल खोलकर रख दी। थाना ताजगंज बारिश के चलते लबालब भर गया और तालाब जैसा नजर आने लगा। बुधवार को हुई बारिश ने नगर निगम की व्यवस्थाओं की पोल भी खोल दी। पानी भरने के कारण पुलिसकर्मियों और शिकायतकर्ताओं को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ा।
थोड़ी बारिश ने ही ताजगंज थाना जलमग्न कर दिया। पानी भरने के कारण पुलिसकर्मियों को अपनी ड्यूटी निभाने में काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ा। कई महत्वपूर्ण दस्तावेज और उपकरण भी खराब हो गए। थाने में पानी भरने से पुलिसकर्मियों को खासा दिक्कत हुई। थाने के अंदर जो लोग अपनी शिकायतें दर्ज कराने आए थे, उन्हें भी पानी से होकर गुजरना पड़ा। जलभराव ने नगर निगम की कार्यशैली पर गंभीर सवाल खड़े कर दिए हैं। ताजमहल जैसे विश्व प्रसिद्ध ऐतिहासिक स्थल के पास स्थित थाने में इस तरह के जलभराव की स्थिति नगर निगम की लापरवाही को दर्शाती है। ताजमहल के आसपास की साफ सफाई और जल निकासी की व्यवस्था पर ध्यान न देना नगर निगम की गंभीर चूक को दर्शाता। आपको बता दें कि वार्ड नंबर 44, जिसमें ताजगंज थाना स्थित है, 2018 में स्वच्छ भारत मिशन के तहत प्रदेश का सबसे स्वच्छ वार्ड का अवार्ड मिला था। इस अवार्ड के बावजूद वर्तमान स्थिति ने इस अवार्ड की प्रासंगिकता और सच्चाई पर सवाल खड़े कर दिए हैं। अगर यह वार्ड वास्तव में सबसे अच्छा था तो कुछ घंटों की बारिश में इस तरह की जलभराव की स्थिति क्यों उत्पन्न हुई? SEA NEWS के लिए गोपाल शर्मा की रिपोर्ट।
आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल SEA NEWS के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें।